अब दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है डिफरेंस बिट्विन वन वेस लैब और टूवेस लैब का देखिए यह बहुत ही बेसिक टॉपिक है और जहां तक मैं जानता हूँ यह हमें जिनको नहीं पता है तो वो आज सीख सकते हैं कि वन वेस लैब और टूवेस लैब में बेसिक डिफरेंस क्या होता है और जब भी हम कहीं देखें तो वन वेस लैब क्या है इसली उनको पहचान पाएं ठीक है और मैं आपको बताऊंगा कि कि किन किन चीजों से आप पहचान सक कि यह हमारी one-way slab है और यह हमारी two-way slab है तो सबसे पहले हम देख लेते हैं one-way slab होती क्या है one-way slab is a slab which is supported by beam on two opposite sides to carry the load along one direction in one-way slab the ratio of longer span L to the shorter span B is greater than or equal to 2 इसा point मैंने क्या बोला कि one-way slab वो वाली slab है जिसकी दो opposite sides जो है beam में लगी हुई हो जैसी हम slab ले लेते हैं यह side और यह side opposite हो गई और यह वाली side opposite sides हो गई इसकी ठीक है अब इस side और beam लगे हुए है और इस side और इस side beam नहीं लगे हुए है तो हम बोलेंगी यह हमारी one-way slab है ठीक है अब दूसरा criteria क्या है इसको पैसाने का इसकी longer side और shorter side की ratio यानि कि longer side को shorter side से आपको divide कर देना है अगर वो 2 या 2 से बढ़ा आता है तो हमारी one-way slab है ठीक है यह इसकी opposite side है यहाँ पर beam लगी हुई है बट यहाँ पर नहीं लगी है अगर आप इसको नीचे से देखो तो कुछ इस तरह से आपको देखेगी ठीक है यह हमारी one-way slab अब देखिए मैं आपको two-way slab बता देता हूँ two-way slab होती क्या है अब two-way slab वो वाली slab होती है जिसकी चारो side beam से supported होती है ठीक है यानि कि जैसे जैसे मैंने यहाँ पर आपको बताया कि इसकी क्या थी opposite side जो beam से supported थी बट इस slab को देखो गए आप यहाँ पर भी beam लगा हुआ है यहाँ पर भी लगा हुआ है ठीक है तो यह हमारी क्या हो गई two-way slab हो गई ठीक है जिसमें चारो side beam से supported है वो हमारी two-way slab हो गई अब दूसरा criteria देख लेते हैं कि इसको हम कैसे recognize करेंगे कि यह हमारी one-way slab है या two-way slab है तो दूसरा criteria वही है जो हम longer spend to the shorter spend की ratio लेते हैं अब इस case में क्या है यह देखिए जैसे यह है इसका longer spend longer spend L to the shorter spend B अगर इसकी हम ratio लें और वो अगर दो से छोटा आए ठीक है less than two आए तो हमारी क्या है two-way slab है समझगे तो अब इसकी मैं आपको कुछ example बता देता हूं ठीक है two-way slab तो जैसे आप देख सकते हो कि यह two-way slab है इसकी चारो side-end जो है beam से supported की होगी है और beam से load जो है column में distribute हो रहा है column से load का distribution इस तरह से होगा ठीक है अगर top से देखोगे कुछ इस तरह से देखेगे side view से देखोगे ठीक है यह था हमारा one-way or two-way slab का basic difference I hope आपको समझ आ गया होगा अगर कोई भी doubt है तो आप मैंसे पूछ सकते हो और मैं आपका doubt clear करने के कुशिश करूँगा तो यह था इसके one- आपको जनरली क्या दिखती है one-way slab दिखती है कैसे दिखती है कि जनरली वहाँ पर opposite sides में भीम लगे होते हैं और अगर हम दूसरी तरह बात करें two-way slab की जिससे आप कोई भी देख लो कमरे शमरे देख लो तो उसमें क्या होता है कि चारो side जो है हमारी वह भीम से supported होती है त तरह वर तोदे तक्य। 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 वरी मुच वर वाचिंग इस वीडियो।